इस बड़े परिसर में शावर का अनंद लेती जो भैस दिख रही हैं वास्ता में बेग ब्यूटी पार्लर में है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना ये एक ब्यूटी पार्लर है जो फूरी तरह से भैसों के लिए समर्पित है भैसों को धोना पारंपरिक प्रथा है जल को परदूसित होने से बचाने के लिए प्रसासन ने एक अनूठी सुविधा प्रदान की है यह रंकला जील को साफ रखने में भी मदद करती है ये अनोखा है और अपनी तरह का एक लौता भैस ब्यूटी पार्लर है जो महराश्ट्र के पुल्हापूर्श शहर में इस्खित है यूटी पार्लर के पीछे की कहानी काफी अनोखी और पर्या वरंड के अनुकूल है शहर को प्रदूशन मुक्त रखने के लिए नदियों और तालाबों में जानवरों को धोना प्रतिबंदित कर दिया गया है लेकिन ये अच्छा और दिल्चस्प कदम किसानों और पशुपालकों को प्रभाविद करने वाला है दूद का उत्पादन बढ़ाने के लिए भैंस धोना आविशक होता है इसी लिए मैंने उनकी मदद करने का फैसला किया और सुंदर था कि इस पार्लर की शुरुवात की भैंस ब्यूटी पार्लर कोलःपुर पशुपालकों की मदद करने के साथ ही यहां की दूद कट्टा संस्कृती को जीवित रखने में भी मदद करता है भैंसो कोद होने के साथ ही उनके लिए शेविंग सेवा भी उस ब्यूटी पार्लर में दी जाती है ब्यूटी पार्लर का संचालन बहुत अच्छे तरीकी से किया जाता है यहां पर भैंस धोना पूरी तरह से निशुल्क है इस ब्यूटी पार्लर का फंड हम जिला योजना समेती के माध्यम से पूरा करते हैं गोबर और बालों को इकठा करने के लिए एक प्रणाली बनाई गई है एक अत्रित होने वाले गोबर का उप्योग और वरक की रूप में किया जाता है इसलिए पार्लर का संचालन पर्या वरंड की रक्षा करने में भी मदद करता है हम तीन महिने में एक बार भैस के बाल काटते हैं और पड़वा समारों में सिंगों को रंगते हैं हम इस सर्विस सेंटर में भैस के बाल काटते हैं बाल और गोबर के संग्रह की सुविधा यहां उपलब्द है यह मवेशी मालिकों के लिए मदददगार है मवेशी मालिक इस कदम पर खुशी जाहिर करते हैं और कहते हैं कि इस तरह की ब्यूटी पार्लर इस्थापित करने से फर्यावरंट संग्रक्षन में जरूर मदद मिलेगी 2400 घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें इटीवी भारत है